रातों रात फेमस हुई रानू मंडल का नाम आज हर किसी की जुबान पर है और ऐसा ही कोई होगा जिसे रानू के बारे में पता न हो। और अब रानू मंडल के बारे में नई खबर सामने आ रही है कि रानू मंडल पर बायोपिक बनने वाली है और ये बायोपिक फिल्म मेकर ऋषिकेश मंडल बनाने वाले हैं। रानू की बायोपिक में फिल्म के लिए साउथ की जानी मानी एक्ट्रेस सुदीप्ता चक्रवर्ती को अप्रोच किया गया है। इस बात को कंफर्म करते हुए सुदीप्ता चक्रवर्ती ने कहा कि मुझे फिल्म ऑफर हुई है, मैंने अभी फिल्म की स्क्रिप्ट नहीं देखी है क्योंकि स्क्रिप्ट मिलना मुझे अभी बाकी है। स्क्रिप्ट पढ़ने के बाद ही मैं ये तय करूंगी कि मुझे ये फिल्म करनी है या नहीं। आपको बता दें कि ऋषिकेश पहले जर्नलिस्ट थे और फिर वो फिल्म मेकर बन गए और अब वो रानू पर बायोपिक बनाने वाले हैं और फिल्म का title platform singer Ranu Mondal हो सकता है। फिल्म में रानू की पूरी जिंदगी बताई जाएगी और ये भी बताया जाएगा कि रानू प्लेटफॉर्म से बॉलीवुड तक कैसे पहुंची। इस बात से आप सभी वाकिफ होंगे कि रानू ने अपनी लाइफ में कई सारे उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन अपने टैलेंट से आज वो इतनी फेमस हो गई हैं और वो महिलाओं के लिए एक मिसाल कायम कर रही हैं और इसी चीज़ को ऋषिकेश पर्दे पर लाना चाहते हैं। और ऋषिकेश ये भी जानते हैं कि यही सही टाइम है रानू के जीवन पर फिल्म बनाने का, क्योंकि लोग रानू को जानना चाहते हैं। ऋषिकेश ने कहा कि रानू मंडल की ज़िंदगी के बारे में जानने के लिए लोग काफ़ी उत्सुक हैं। सोशल मीडिया ने उन्हें रातों रात इंटरनेट सेंसेशन बना दिया है। लोग उनकी ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं। फिल्म में सोशल मीडिया का पावर भी दिखाया जाएगा, जिसने सड़क पर गाने वाली महिला को स्टार बना दिया। ये खबर है कि रानू मंडल को फिल्म में गेस्ट अपीयरेंस देने की बात भी चल रही है। फिल्म की स्टार कास्ट अभी फाइनल नहीं हुई है। रानू की बायोपिक की शूटिंग उनके होम टाउन में भी की जाएगी, साथ ही मुंबई में इसकी शूटिंग होगी। फिल्म की शूटिंग अक्टूबर से शुरू हो सकती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.